नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग UPPSC LT grade परीक्षा 2022 के लिए जीएस का पहला मॉडल पेपर देखेंगे। इसमें 30 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको पता होगा कि LT grade exam में टोटल 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 120 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से और 30 क्वेश्चन जीएस वाले पार्ट में, जो सभी के लिए कॉमन होता है। तो ये आपका आज का पहला मॉडल पेपर है एलटी ग्रेड के लिए। तो वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं।
दोस्तों Unacademy आपके लिए लेकर आया है क्रैक यूपी लेखपाल एग्जाम और जो है आपको पता होगा इंडिया का सबसे लार्जेस्ट जो है लर्निंग प्लेटफॉर्म है Unacademy. तो यूपी लेखपाल एग्जाम के लिए जो तीन मंथ का कोर्स ड्यूरेशन फीस रखा गया है एक हज़ार रुपये है, सिक्स मंथ का है पंद्रह सौ रुपये और एक साल का फीस है दो हज़ार रुपये। तो आप जो है जुड़ सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके और आप आसानी से जो है यूपी लेखपाल एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। यदि आप हमारा Referral code यूज़ करेंगे subscription लेते समय examlearner, तो आपको वहाँ पे टेन परसेंट डिस्काउंट भी हो जाएगा। और साथ में जो है आपको UP Police Constable exam के लिए जो कोर्स फीस है थ्री मंथ का पंद्रह सौ है, सिक्स मंथ का सत्ताईस सौ रुपये है और बारह मंथ का तैंतीस सौ रुपये है। और यदि आप हमारा Referral code यूज़ करेंगे subscription के टाइम examlearner, तो आपको टेन परसेंट का वहाँ एडिशनल डिस्काउंट भी हो जाएगा। और यदि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, या फिर आप Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके जो है वहाँ से भी आप subscription ले सकते हैं। तो कोई भी एग्जाम चाहे यूपीपीएससी का हो या यूपी ट्रिपल एस सी, आप जो है उसकी तैयारी कर सकते हैं यहाँ पे। और साथ में जो है हमारा Referral code आप यूज जरूर कीजिएगा वहाँ पे subscription लेते समय examlearner, जिससे आपको वहाँ पे टेन परसेंट का डिस्काउंट, एडिशनल डिस्काउंट हो जाएगा। जो भी फीस है उसमें आपको उसके अलावा भी आपको जो है दस प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। तो ये Referral code आप subscription लेते समय जरूर यूज कीजिएगा, आपसे वहाँ पे मांगा जाता है।
तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? चार विकल्प दिया गया है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ डी विकल्प सही होगा, चित्रकूट में। उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में स्थापित किया गया, जिसका नाम है जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय। और उत्तर प्रदेश के जो अन्य जो संस्थान है जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पूछा जाता है कि पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो यह बरेली में है पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरासी में। उस तरह पूछा जाता है भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय जो कि लखनऊ में है, दो हज़ार एक में इसकी स्थापना हुई थी। और उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज में है। उत्तर प्रदेश विकलांग उद्यान डॉक्टर शकुंतला मिश्रा विश्वविद्यालय लखनऊ में है और नरेंद्र देव कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय फैजाबाद में है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में है। दूसरा प्रश्न है, जंग लगने से लोहे का भार बढ़ता है, घटता है या कभी बढ़ता है कभी घटता है? तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही होगा, जंग लगने से लोहे का भार वह बढ़ता है। आर्द्रता की उपस्थिति में लोहा ऑक्सीजन से रासायनिक क्रिया करके लौह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। इस अभिक्रिया के दौरान लोहे के साथ ऑक्सीजन की मात्रा भी जुड़ जाती है, जिसके बाद लोहे का भार वह बढ़ जाता है। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। तीसरा प्रश्न, सबसे ज़्यादा चमकने वाला ग्रह कौन सा है? तो आपको पता ही होगा, यह है शुक्र। बी विकल्प सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह शुक्र है। शुक्र पृथ्वी के सबसे निकटतम ग्रह भी है और यह सबसे गर्म ग्रह भी है। इसे सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहा जाता है। इसे पृथ्वी की बहन के नाम से भी जाना जाता है। और बुध ग्रह जो है ये सबसे छोटा ग्रह है, इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है और इसके दो उपग्रह हैं मंगल के, जिसे फो फोबोस और डीमोस के नाम से जाना जाता है। तो इतना याद रखिएगा। यहाँ पे बी विकल्प सही हो जाएगा। पूछा गया सबसे सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। चौथा प्रश्न है, श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय का संबंध किस धर्म से है? तो वह है जैन धर्म से। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। जैन धर्म आगे चलकर यह श्वेतांबर और दिगंबर जो है इन दो शाखाओं में बट गया। श्वेत वस्त्र धारण करने वाले जैन धर्मानुयायी जो होते थे वह अपेक्षाकृत उदार एवं कम कठोर जीवन में विश्वास करते थे, जबकि जो निर्वस्त्र रहने वाले को दिगंबर जैन धर्मानुयायी यह रूढ़िवादी और कठोर जीवन शैली में विश्वास करते थे। तो श्वेतांबर और दिगंबर किस संप्रदाय से संबंधित हैं? जैन से संबंधित हैं। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, सुनामी यह भूकंपीय क्रिया से संबद्ध एक पारिभाषिक शब्द है, यह मूलतः किस भाषा का शब्द है? तो यह है जापानी भाषा का। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जब भूकंप का अधिकेंद्र, जिसे हम कहते हैं एपी सेंटर, तो जब भूकंप का अधिकेंद्र जो है यानी कि एपी सेंटर सागरों या महासागरों पर केंद्रित होता है तो ऊंची ऊंची समुद्री लहरें उठती हैं जिन्हें हम सुनामी कहते हैं। यह मूलतः जापानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है बंदरगाह की बंदरगाह की लहरें। तो यह आपका जापानी शब्द है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। छठवां प्रश्न है, भारत में आर्थिक सुधार कार्यक्रमों यानी कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का जनक निम्नलिखित में से किसे माना जाता है?
तो माना जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत में आर्थिक सुधार कार्यक्रम की शुरुआत 16 जुलाई 16 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से हो मानी जाती है और यह डॉक्टर मनमोहन सिंह जो कि उस समय भारत के यह वित्त मंत्री थे, इनकी आज आर्थिक नीतियों का ही परिणाम है और डॉक्टर मनमोहन सिंह को ही आर्थिक सुधार कार्यक्रमों का जनक भी माना जाता है। सातवां प्रश्न है, कर्मशीलता की दृष्टि से बच्चों और वृद्धों की आबादी को कहते हैं, तो ये कहलाता है आश्रित जनसंख्या। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। यदि विश्व परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो पंद्रह वर्ष से कम और पैंसठ वर्ष से अधिक, एवं भारत के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो पंद्रह वर्ष से कम और उनसठ वर्ष से अधिक उम्र की आबादी को हम आश्रित जनसंख्या कहते हैं। आठवां प्रश्न, मुद्रा का क्या तात्पर्य होता है? तो मूल्य का मापक होता है मुद्रा। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। मुद्रा वह वस्तु है जो व्यापक क्षेत्र में विनिमय के माध्यम या मूल्य के मापक, स्थगित भुगतानों के मान और मूल्यों के संचय के साधन के रूप में यह स्वीकार की जाती है, जिसे सरकारी संरक्षण प्राप्त होता है। तो मुद्रा का क्या तात्पर्य है? मूल्य का मापक से। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है यानी कि टच करता है? तो वह उत्तर प्रदेश। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत में उत्तर प्रदेश राज्य सबसे अधिक यानी कि आठ राज्यों की सीमाओं को यह टच करता है और एक संघ शासित क्षेत्र है दिल्ली, कुल नौ हो जाएगा। यदि राज्यों की बात करें तो यहाँ पे राज्यों में पूछा गया कितने पड़ोसी राज्य, तो आठ होगा। अगला जो प्रश्न है आपका, पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? तो यह पूरा करती है तेईस घंटा छप्पन मिनट में। पृथ्वी के अपनी धुरी यानी कि अक्ष पर घूमने की क्रिया को हम परिभ्रमण कहते हैं। इसे एक परिभ्रमण पूरा करने अर्थात धुरी पर एक चक्कर लगाने में तेईस घंटा छप्पन मिनट का समय लगता है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? तो वह है राजस्थान। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा ये सभी जो है समुद्री सीमा से लगते हैं, लेकिन राजस्थान का कोई भी जो है स्थान समुद्र से नहीं लगा हुआ है। और अगला क्वेश्चन है, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। तो त्रिपिटक है ये आपका बौद्ध धर्म का, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। इसमें त्रिपिटक में है पहला तो सुत्त पिटक है, दूसरा है विनय पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक, जो मिलकर के त्रिपिटक कहलाते हैं। ये बौद्धों के धार्मिक ग्रंथ हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्बन की सर्वाधिक मात्रा किसमें होती है?
तो ये होता है हीरे में। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। हीरा ये जो है सौ प्रतिशत कार्बन होता है, इसीलिए इसे कार्बन का अपरूप भी कहा जाता है। यह सर्वाधिक कठोर पदार्थ होता है। और कार्बन का मात्रा देखा जाए तो इसमें जैसे बिटुमिनस जो होता है तो बिटुमिनस में करीब कार्बन की मात्रा 85 परसेंट पाई जाती है। और यहाँ पे एंथ्रासाइट जो दिया गया है, एंथ्रासाइट में 92 से लेके 93 परसेंट तक कार्बन जो है पाया जाता है। ग्रेफाइट, तो ग्रेफाइट में सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे कार्बन होता है जो कि 98 से 99 परसेंट होता है और उससे ज़्यादा जो है आपका हीरा में होता है। हीरा में 100 परसेंट जो है आपका कार्बन पाया जाता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। यदि हीरा नहीं रहता ऑप्शन में तो ग्रेफाइट सही होता, लेकिन जब हीरा है तो ग्रेफा हीरा है तो आपका हीरा ऑप्शन में सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एनीमोमीटर से मापा जाता है। तो पवन की गति को मापा जाता है एनीमोमीटर से। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और यह पवन की दिशा यानी कि विंड वेन द्वारा मापी जाती है। तो दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है। और वायुदाब मापी यंत्र को हम कहते हैं बैरोमीटर। अगला क्वेश्चन आपका, द्वितीय विश्व युद्ध जो कि उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में हुआ, में ध्रुवीय राष्ट्रों में सबसे अंत में आत्मसमर्पण करने वाला देश कौन था? तो वह था जापान। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ध्रुवीय राष्ट्रों में सबसे अंत में समर्पण करने वाला जो देश था वह जापान था। इसके आत्मसमर्पण का कारण था कि अमेरिका द्वारा परमाणु बम गिराया जाना। अमेरिका ने छः अगस्त छः अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर लिटिल बॉय और फैटमैन जो नाम दिया गया था परमाणु बम का, लिटिल बॉय और फैटमैन परमाणु बम को जो है गिराया था। इससे द्वितीय विश्व युद्ध की दिशा बदल गई। जापान ने 14 अगस्त 1945 को आत्मसमर्पण कर दिया और 15 अगस्त को ही जो है वीजे डे जो है मनाया गया, यानी कि विक्ट्री ओवर जापान डे, जिसे शॉर्ट में वीजे डे कहते हैं। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, वह गैलेक्सी आकाशगंगा जिसमें पृथ्वी की स्थिति है उसको क्या कहते हैं? तो वह कहलाता है मंदाकिनी। बी विकल्प सही हो जाएगा। पृथ्वी की स्थिति वाली गैलेक्सी को खगोलीय जो है मंदाकिनी कहते हैं। निहारिका उस खगोलीय पिंड को कहते हैं जिससे नए तारों, ग्रहों या उपग्रहों की रचना होती है। और एंड्रोमीडा जो दिया गया है यहाँ पे ये ऑप्शन में, तो एंड्रोमीडा एक निहारिका का नाम है, जबकि अरोरा यह तारों के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में घटित सुंदर प्रकाश पुंज होते हैं। यहाँ पे मंदाकिनी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत निम्नलिखित में किसका सदस्य नहीं है?
तो भारत जो है आसियान का सदस्य नहीं है, डी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। आसियान यानी कि दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन जिसे हम आसियान कहते हैं, तो भारत आसियान का सदस्य नहीं है। इसके साथ आर्थिक संबंधों की प्रगाढ़ता के लिए निरंतर प्रयासरत है और भारत आसियान के बीच प्रतिवर्ष शिखर बैठक भी आयोजित होता है। बाकी जी ट्वेंटी, I am F और दक्षेस यानी कि जिसे सार्क कहते हैं, तो इनका जो है सदस्य है भारत, लेकिन आसियान का सदस्य नहीं है। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा रोग वायरस संक्रमण से होता है? तो यह जुकाम, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सर्दी जुकाम जो है कि इन्फ्लुएंजा, ये विषाणुजन्य रोग है। जुकाम के लिए राइनो वायरस यह उत्तरदायी होता है और यह संक्रामक होता है। कालरा हो गया, टाइफाइड, यह जीवाणुजन्य रोग है, इसका वाहक होता है दूषित जल एवं भोजन। मलेरिया, तो मलेरिया ये प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ जनित रोग है और इसका वाहक मादा एनफिलीज मच्छर होते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया वायरस संक्रमण से होने वाला रोग जुकाम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो यह आयोडीन का, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे आयोडीन एक प्रकार का मानक है, इसकी कमी से गले में स्थित जो है थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाता है और ये घेंघा रोग हो जाता है। बच्चे जो है मंदबुद्धि के हो जाते हैं। आयोडीन ये आपका समुद्री शैवाल में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जीवों के व्यवहार का अध्ययन किस वैज्ञानिक शाखा में किया जाता है? तो यह इथोलॉजी में किया जाता है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। जीवों के व्यवहार का अध्ययन करने वाली वैज्ञानिक शाखा को इथोलॉजी कहते हैं। और ईटियोलॉजी जो दिया गया है यहाँ पे, यह तंत्रिका तंत्र से संबंधित रोगों के अध्ययन की वैज्ञानिक शाखा का नाम है ईटियोलॉजी। इक्कीसवां क्वेश्चन है, कक्षा संचार का वर्णन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा सकता है? तो व्याख्यान के द्वारा किया जा सकता है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। कक्षा संचार की अवधारणा कक्षा के व्याख्यान पर निर्भर करता है। यह विधि सबसे पुरानी है। इसमें प्रायः शिक्षक अपने परिज्ञान पर आधारित अवधारणाओं से स्वयं निर्मित भाषाओं के साथ भाषा के जरिए व्याख्या को सहज यानी कि लचीला व बनाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित शिक्षण प्रक्रिया ठीक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे पांच दिया गया है। सबसे पहला है वर्तमान ज्ञान को पहले के ज्ञान से जोड़ना, दूसरा है मूल्यांकन, तीसरा है पुनर्शिक्षण, चौथा है शिक्षण लक्ष्यों को सूत्रबद्ध करना और लास्ट में दिया गया शिक्षण सामग्री का प्रस्तुतिकरण। तो इसे आपको क्रम में व्यवस्थित करना है। तो शिक्षण प्रक्रिया के अंतर्गत जो सबसे पहले है वह शिक्षण लक्ष्यों को सूत्रबद्ध किया जाता है। उसके बाद वर्तमान ज्ञान को पहले के ज्ञान से जोड़ा जाता है, फिर शिक्षण अधिगम सामग्री को छात्रों के सामने प्रस्तुत किया जाता है, फिर सिखाए गए ज्ञान से छात्रों का मूल्यांकन किया जाता है, उसके बाद पुनर्शिक्षण करके शिक्षण प्रक्रिया के चरण को हम कंप्लीट यानी कि पूरा करते हैं। तो इसमें आपका जो सही व्यवस्थित होगा वो डी ऑप्शन सही व्यवस्थित होगा। सबसे पहले आपका
यानी कि शिक्षण लक्ष्यों को सूत्रबद्ध करना, ये हो जाएगा। उसके बाद आपका वर्तमान ज्ञान को पहले के ज्ञान से जोड़ना, फिर आपका शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना, फिर आपका यहाँ पे मूल्यांकन और लास्ट में जो हो जाएगा पुनर्शिक्षण। तो डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक शोधार्थी के आवश्यक गुण होते हैं, तो इसमें जो सही होगा डी विकल्प, उपर्युक्त सभी। एक शोधार्थी के आवश्यक गुण के अंतर्गत स्वतंत्र परिप्रश्न की प्रवृत्ति, अवलोकीकरण एवं प्रमाण पर निर्भरता, ज्ञान का व्यवस्थितीकरण और सिद्धांतीकरण, ये सभी होंगे, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता ही होगा 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। और यहाँ पे जो महत्वपूर्ण दिवस हैं पूछे जाते हैं, जिनमें 5 जून एक तो है, हमेशा पूछा जाता है, विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस पूछा जाता है कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और जनसंख्या दिवस भी पूछा जाता है, तो जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। जल दिवस, तो जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। और ओजोन परत संरक्षण दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। तो कुछ ये महत्वपूर्ण दिवस हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, एक कंप्यूटर में स्टोरेज माध्यक की क्षमता की इकाई क्या होती है? तो वह होता है बाइट। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। एक कंप्यूटर में स्टोरेज जो माध्यक की क्षमता की इकाई होती है वो बाइट में होती है। और एक जो एक के बी पूछा था, एक के बी में कितने बाइट्स होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं एक के बी में, यानी कि एक किलो बाइट में। और एक मेगा बाइट में पूछा जाता है कितने बाइट होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस इसमें किलो बाइट होते हैं एक मेगा बाइट में। उसी तरह आपका एक गीगा बाइट इसमें एक हज़ार चौबीस मेगा बाइट हो जाएगा। उस तरह एक टेरा बाइट तो इसमें एक हज़ार चौबीस गीगा बाइट हो जाएगा। और एक बाइट किससे मिलता है, तो एट बिट्स से मिल करके एक बाइट बनता है। तो ये ऑप्शन यहाँ सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या कार्बोहाइड्रेट के स्रोत नहीं है? तो इसमें आलू जो दिया गया ये कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। कार्बोहाइड्रेट ये ऊर्जा प्रदान करने वाले पदार्थों का वर्ग है। शरीर की कुल ऊर्जा आवश्यकता की करीब 50 से लेकर के 80 प्रतिशत मात्रा की पूर्ति जो है कार्बोहाइड्रेट के द्वारा ही होती है। और कार्बोहाइड्रेट ये कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि पचने के पश्चात ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाते हैं। तो यहाँ पे आलू सही हो जाएगा, आलू कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है, बाकी सभी हैं।
अगला प्रश्न हम देखते हैं, अंग्रेजों द्वारा दिल्ली को राजधानी बनाया गया था कब? बनाया गया था 1911 में ही घोषणा हो गई थी और राजधानी जो स्थानांतरित हुई थी 1912 में। अंग्रेजों के द्वारा दिल्ली को 1911 में राजधानी बनाया गया। उस समय वायसराय जो था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था और 1911 में ही किंग जॉर्ज के आगमन के अवसर पर दिल्ली में एक शाही दरबार का भी आयोजन किया गया था और बंगाल विभाजन का आयोजन रद्द कर दिया गया था। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि बंगाल विभाजन कब रद्द किया गया? 1911 में। बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। तो 1911 में जब बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया तो 1912 ईस्वी में कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली को नई राजधानी बनाई गई। 1912 में ईस्वी में ही आ, में ही लॉर्ड हार्डिंग के जुलूस पर रास बिहारी बोस ने ही बम फेंका था। तो यहाँ पे यदि 1912 दिया रहता तो वो भी सही होता, 1911 दिया गया, 1911 में घोषणा हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह जिसे एस्ट्रॉयड कहते हैं विद्यमान है, ये जिन दो ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं वे हैं, तो मंगल और बृहस्पति हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। मंगल और बृहस्पति के मध्य कुछ टूटे हुए आकाशीय पिंड विद्यमान हैं जिन्हें हम क्षुद्र ग्रह कहते हैं। फोर वेस्टा एक मात्र क्षुद्र ग्रह है जिसे नंगी आंखों से देखा जा सकता है। अगला प्रश्न है, भारत में चावल के उत्पादन की दृष्टि से प्रथम तीन स्थान किन राज्यों का है? तो चावल के उत्पादन में यहाँ पे पहले स्थान पे पश्चिम बंगाल है, दूसरे पे है उत्तर प्रदेश, तीसरे पर है आंध्र प्रदेश, यानी कि ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चावल के उत्पादन के दृष्टि से देखा जाए तो पहला स्थान भारत में पश्चिम बंगाल का है, जो कि पूरे भारत का ये करीब चौदह दशमलव दो पाँच प्रतिशत अकेले ही उत्पादन करता है। इसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश ये चौदह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत जो है पूरे भारत का उत्पादन करता है। आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश ये आपका बारह दशमलव आठ नौ प्रतिशत के करीब जो है उत्पादन करता है चावल का। तो सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल, फिर उत्तर प्रदेश, फिर आंध्र प्रदेश, यानी कि ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और तीसवां क्वेश्चन है, न्याय दर्शन के प्रवर्तक के रूप में जाने जाते हैं, तो आपको पता ही होगा महर्षि गौतम, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। न्याय दर्शन के प्रवर्तक के रूप में महर्षि गौतम जाने जाते हैं, जबकि जो जैमिनी है, महर्षि जैमिनी, तो ये मीमांसा दर्शन से संबंधित हैं, मीमांसा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद जो है जो महर्षि कपिल हैं, तो कपिल ये सांख्य दर्शन से संबंधित हैं, सांख्य दर्शन से संबंधित हैं कपिल। महर्षि पतंजलि जो हैं तो ये आपका योग दर्शन से संबंधित है। तो यहाँ पे आपका न्याय दर्शन से पूछा गया है महर्षि गौतम, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
तो दोस्तों ये था आपका आज के जो LT grade exam GS paper के लिए मॉडल पेपर। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।